देश में महापुरुषों के पुतले की तोड़फोड़ विडंबना होने वाली घटना आम बात हो गई है, लेकिन अभी ग्रामीण भागों में भी कुछ समाज कंटकों ने भगवान परमेश्वर की मूर्ति को भी नहीं छोड़ा, उसकी भी विडंबना की गई।
हाल ही में गुरुवार को भानेगांव वैकुंठ धाम पर कुछ समाज कंटकों ने श्री भगवान शंकर जी की मूर्ति चबूतरे से नीचे फेंक विडंबना की जाने की घटना सामने आई। इस संदर्भ में भाजपा पार्टी शाखा भानेगांव ने सदर घटित घटना का निषेध जताकर अज्ञात आरोपियों पर कठोर कार्रवाई करने के लिए खापरखेड़ा पुलिस थाने में शिष्टमंडल ने निवेदन दिया। बताया जा रहा है कि सावनेर कमलेश्वर विधानसभा क्षेत्र में भानेगांव ग्राम पंचायत अंतर्गत खापरखेड़ा कामची मुख्य मार्ग पर कोलार नदी पुलिया के पास बैकुंठ धाम शमशान घाट है। इस घाट पर पिछले 10-11 साल पूर्व भूलाबाई विठोबाजी ढोके इनकी स्मृति शेष पर सरस्वताबाई रामराव गूगल इन्होंने भगवान शंकर जी की मूर्ति दान करके विधिवत स्थापना की थी। बैकुंठ शमशान घाट रहने से यहाँ शोकाकुल परिवार पूजा अर्चना करते थे। इतना ही नहीं, यहाँ पर महाशिवरात्रि, नागपंचमी, ऋषि पंचमी और अनेक त्योहारों को भी श्रद्धालु आते रहते थे। मात्र दो दिन पूर्व अज्ञात समाज कंटक आरोपियों ने मूर्ति को चबूतरे से गिराकर फेंका गया, जिससे मूर्ति की तोड़फोड़ की जाने की घटना घटी। इस घटना से क्षेत्र में निषेध कर इन अज्ञात समाज कंटों पर कठोर कार्रवाई होने की मांग की जा रही है। धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाने वाली घटना से नागरिकों में तीव्र रोष व्याप्त हो गया। आज शुक्रवार को भगवान शंकर जी के मूर्ति का कोलार नदी में विधिवत पूजा अर्चना करते हुए विसर्जन किया गया। विसर्जन दौरान ग्राम पंचायत के प्रवीण साबले, रोशन मनगटे, दशरथ ढोके, लाला चवड़े, मनोज मारबते, तुलसीदास खरोले, सुदर्शन मेश्राम, शुभम मेश्राम, विनोद शिंदे आदि उपस्थित थे। सदर घटना की जानकारी खापरखेड़ा पुलिस को दी गई। पुलिस ने घटनास्थल जाकर घटना का जायजा लिया। खबर लिखे जाने तक अपराध दर्ज नहीं हुआ था। घटना सामने कैसे आई? क्षेत्र के विविध लोग सुबह मॉर्निंग वॉक करने जाते हैं। गुरुवार को मॉर्निंग वॉक करते समय अचानक किसी का ध्यान मूर्ति की ओर गया तो मूर्ति चबूतरे से नीचे टूटी हुई पड़ी हुई थी, जिससे घटना सामने आई। ग्राम पंचायत सरपंच रविंद्र चुटकुले इस संदर्भ में भानेगांव के सरपंच रविंद्र चीखले ने बताया कि भानेगांव वैकुंठ धाम में भगवान शंकर जी के मूर्ति की कुछ असामाजिक तत्वों के लोगों ने विडंबना की। ऐसी घटना क्षेत्र में पहली बार घटी। समाज में दिल दहला देने वाली घटना को गंभीरता से लेते हुए ऐसे असामाजिक तत्वों के लोगों पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई की मांग की जा रही है। अज्ञात आरोपियों का नाम किसी को भी मालूम हुआ तो उसकी जानकारी दी जाए। इस घटना का तीव्र निषेध करता हूँ।